नमस्कार दोस्तों, सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा 2021 में सेमेस्टर सिस्टम को ऑनलाइन एग्जाम के माध्यम से संचालित होना है, उसके लिए प्राविधिक शिक्षा परिषद के द्वारा नवीनतम गाइडलाइन जारी की गई है। आज हम उन्हीं गाइडलाइंस पर चर्चा करेंगे और स्टेप वाइज मॉक टेस्ट किस तरीके से होगा उसका भी प्रोसीजर करेंगे। तो सारा कुछ बताऊँगा मैं आज की इस वीडियो में। तो इस वीडियो को बिना स्विच किए हुए पूरा देखना है तो आपको आज मॉक टेस्ट से संबंधित संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल में। मैं डॉक्टर सोनवीर सिंह, राजकीय पॉलिटेक्निक जानसठ मुजफ्फरनगर से आज के इस सेशन में आप सभी का स्वागत करता हूँ। और वीडियो को शुरू करने से पहले बोल दूँ कि अगर आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको चैनल से संबंधित समस्त नवीनतम जानकारी आपको प्राप्त होती रहे। अतः बिना समय गंवाए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों की सभी ऑनलाइन सेमेस्टर की परीक्षा स्टार्ट प्रारंभ होने जा रही है, तो उसी के लिए प्राविधिक शिक्षा परिषद के द्वारा जो गाइडलाइन जारी की गई है, जिसका विषय है सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा 2021 में सेमेस्टर सिस्टम, अंतिम सेमेस्टर एवं इंडस्ट्रियल सेफ्टी के छात्र छात्राओं हेतु पंजीकरण एवं मॉक टेस्ट के संबंध में ये जो आ, लेटर है या जो भी पत्र है वो जारी किया गया है अंतिम सेमेस्टर के लिए, क्योंकि 18 तारीख से 18 अगस्त से अंतिम सेमेस्टर की परीक्षा स्टार्ट हो रही है, जिसमें अंतिम सेमेस्टर और इंडस्ट्रियल सेफ्टी के सभी छात्र छात्राएँ, तो उनके लिए जो समय सारणी थी जो हमने लास्ट वीडियो में भी बताई है, जिसमें 14, 16 और 17 में आपको आ, अपना मॉक टेस्ट और रजिस्ट्रेशन करना था, किसी कारणवश से वो कल नहीं हो पाया और उसके लिए आज डिटेल जो है वो हम आपको डिस्कस करेंगे कैसे आप मॉक टेस्ट को अपना आ, कर सकते हैं। तो इसमें ये आपका जो पिछला 11 तारीख का लेटर था उसमें उसका रेफरेंस दिया गया है, उसी के रेफरेंस में ये लेटर जारी किया गया है कि जिन भी छात्रों को कल से मॉक टेस्ट और पंजीकरण करना था उनके लिए गाइडलाइन जारी करनी गई है। उसमें बताया गया कि सेमेस्टर सिस्टम केवल अंतिम सेमेस्टर एवं इंडस्ट्रियल सेफ्टी के परीक्षा आवेदन फॉर्म भरने की प्रक्रिया पूर्ण किए हुए छात्र छात्राओं का पंजीकरण एवं मॉक टेस्ट एवं ऑनलाइन परीक्षा हेतु UPBT exam dot in link का प्रयोग किया जाएगा। यानी कि आपको जो अपनी परीक्षा देनी है वो आपका जो लिंक होगा एग्जाम का वो UPBT exam dot in link होगा। इस लिंक के माध्यम से आपको परीक्षा देनी है, जो कि आपको डायरेक्ट आपके यूराइज पोर्टल में ये लिंक आपको प्राप्त होगा। लेकिन ये लिंक से वही लोग परीक्षा दे पाएँगे जिन्होंने अपना परीक्षा का फॉर्म भरा है, परीक्षा के लिए आवेदन किया है। और आपका जो यूजर नेम है वो आपके एनरोलमेंट नंबर से है और पासवर्ड आपके जो भी पंजीकृत ईमेल आईडी होगी या आपका जो मोबाइल नंबर होगा यूराइज पर, उस पर भेज दिया जाएगा। और यूराइज पोर्टल पर आप स्टूडेंट लॉगिन के अंदर आ, एंटर करके उसके बाद आप मॉक टेस्ट प्रारंभ करेंगे। तो वो भी हम स्टेप बाय स्टेप आपको सारा प्रोसीजर, सारी विधि बताएँगे कि किस तरीके से आप मॉक टेस्ट कर सकते हैं।
एग्जाम शेड्यूल की सूचना आपको पूरे ही उपलब्ध करा दी गई है कि आपका परीक्षा का कार्यक्रम जो है वो किस किस दिनांक दिनांक में दिवस में है, आपकी वो सारी सूचना आपको पहले ही प्रोवाइड करा दी गई है। इसके साथ साथ आ, सभी छात्र छात्राओं हेतु जो पंजीकरण और मॉक टेस्ट है वो सत्रह आठ दो हज़ार इक्कीस की रात बारह बजे तक चौबीस घंटे खुला रहेगा, वो twenty four hours into seven days लगातार चलता रहेगा। किंतु किसी भी छात्र छात्रा को पंजीकरण या मॉक टेस्ट के दौरान कोई भी अगर टेक्निकल प्रॉब्लम आती है तो हेल्पलाइन नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, जो कि आपको आपके लॉगिन के अंदर मिल जाएगा और 10 बजे से शाम को 6 बजे तक ये चालू रहेगा हेल्पलाइन नंबर। इसके साथ साथ अगर कोई और भी समस्या है या आप चाहें तो मेल के माध्यम से भी U P B T E exam at Gmail dot in पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। देन अब हम देखते हैं कि step for the mock test, कि आपको मॉक टेस्ट जो करना है वो क्या क्या स्टेप आपको फॉलो करने पड़ेंगे। तो जैसा हमने बताया कि आपका जो यूजर नेम है एग्जाम के लिए वो आपका एनरोलमेंट नंबर है। आपकी सुविधा के लिए, सभी छात्र छात्राओं की सुविधाओं के लिए यूजर नंबर आपके एनरोलमेंट नंबर से रखा गया है और पासवर्ड आपको जो है वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर यूराइज के माध्यम से वो आपको मिल जाएगा। जो आपका यूराइज पर जो मेल आईडी और मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसी पर आपको पासवर्ड मिल जाएगा। Registration and mock test will be done at U P B T exam dot in. जो आपका रजिस्ट्रेशन है और जो मॉक टेस्ट है वो इस लिंक के माध्यम से होगा, तो जो ऑलरेडी आपको आ, आपके यूराइज पोर्टल में मिल जाएगा। लेकिन ये वही स्टूडेंट दे पाएंगे जिन्होंने एग्जामिनेशन का फॉर्म भरा है। तो सबसे पहले आइए हम स्टार्ट करते हैं कि कैसे हम मॉक टेस्ट करेंगे उसको देखते हैं। इस, इस प्रक्रिया को करने के लिए हमने स्टूडेंट की हेल्प ली है, क्योंकि स्टूडेंट लॉगिन में ये सारी प्रक्रिया संभव होती है, तो हमने स्टूडेंट की हेल्प ली है। स्टूडेंट से जो भी प्रोसीजर है जिन स्टूडेंट ने किया है उनसे प्रोसीजर के माध्यम से एक स्टूडेंट से हमने स्क्रीनशॉट लेकर कि क्या-क्या प्रोसीजर आता है वो देख के हमने बताया, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि केवल स्टूडेंट ही कर सकता है, क्योंकि उसमें वेरिफिकेशन होता है कैमरा के माध्यम से, तो वो स्टूडेंट के लिए ही पॉसिबल है। तो सबसे पहले स्टेप है ब्राउज यूराइज। यूराइज को आपको ब्राउज करना है। सॉरी यहाँ पर आई मिसिंग है, U R I S E होता है। तो ब्राउज आप करेंगे U R S, U R I S E dot U P dot G O V dot in पर, तो आप देखेंगे सबसे पहले आपको इस तरह की वेब पेज खुलेगा जो होम पेज होगा। इस पे आप देखें राइट अपर कॉर्नर में लॉगिन का बटन है। इस लॉगिन के बटन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो वहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टूडेंट लॉगिन। आप क्लिक ऑन स्टूडेंट लॉगिन, जैसे ही आप स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह की स्क्रीन जो है वो वेबसाइट जो है वो शो होगी। ठीक है, इसमें आपके पास यूजर आईडी और पासवर्ड, यहां पर यूरज, यूराइज का जो यूजर आईडी और पासवर्ड है, ध्यान रखें अब आपके पास दो यूजर नेम और पासवर्ड है। एक वो है जिससे आप पहले से ही ऑलरेडी यूराइज को यूज करते हैं और दूसरा वो है जो एग्जाम के लिए स्पेशली आपके पास एनरोलमेंट नंबर और एक पासवर्ड आया है। तो यहां पर स्टूडेंट लॉगिन के अंदर आपको अपना यूराइज वाला यूजर नेम यूज करना है, जो आपको यू आर से स्टार्ट होता है, यू आर ट्वेंटी ट्वेंटी करके आपका स्टार्ट होगा, वो आप यूजर नेम यहाँ पर डालेंगे और देन आप यहाँ पर पासवर्ड देंगे। ठीक है, इनको दोनों को एंट्री करने के बाद जैसे ही आप इस पर लॉगिन करेंगे तो आपकी जो विंडो ओपन होगी वो इस तरह की विंडो आपकी ओपन हो जाएगी। इसमें देखें तो यहाँ पर आ, देखें स्टेप थ्री में log in after user name and password, आपको ये आपका एक विंडो आपकी खुल जाएगी जिसमें बहुत सारे ऑप्शंस स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल होते हैं। इसी में देखेंगे लेफ्ट साइड में डिफरेंट टैब्स अवेलेबल हैं, dashboard, view time table, examinations, exam time table. ठीक है, तो यहाँ पर आपका जहाँ हमने ब्लॉक लगा रखे हैं तो गोपनीयता के लिए हमने इसको रखा हुआ है, तो यहाँ पर आपका नाम, आपका एनरोलमेंट नंबर और आपकी ब्रांच ये शो हो रहा होगा। तो आप एक बार मिलान कर लें कि आपका नंबर प्रॉपर नाम सही है कि नहीं है और आपका एनरोलमेंट आप मिला लेंगे तो आप श्योर हो जाएंगे कि आपका लॉगिन है। फाइन, देन आप इसमें देखेंगे तो यहाँ पर आपके पास एक एग्जाम टाइम टेबल वाला लिंक आ रहा है। जैसे ही आप स्टेप फोर में press on exam time table पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये विंडो ओपन होगी। इस विंडो में आप देखेंगे तो आपका एनरोलमेंट नंबर, आपका नाम, फादर्स नेम, आपकी branch, semester, user name, password और ये यूआरएल, ये तीनों चीज आपको दिख जाएंगी। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि जैसे ही आप पोर्टल में अपने लॉगिन में जाएंगे तो आपको वहां पर यूजर नेम और पासवर्ड मिल जाएगा और इसके साथ साथ आपका यूआरएल यानी वो लिंक जिसके माध्यम से आप ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए जाएंगे, जिसमें हमने अभी पीछे बताया था U P B T E exam dot in या इस यहां से आप दोनों से कहीं से भी डायरेक्ट भी कर सकते हैं और यहां पर भी कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसमें लॉगिन में जाएंगे और अगला स्टेप आपका फिफ्थ होगा, you click on the online examination link, press on the step five होगा आपका, press on online examination link. जैसे ही आप अपना यूजर नेम और पासवर्ड डालने के बाद आप जैसे ही अपने एग्जाम पोर्टल के अंदर जाएंगे तो उसमें आपके पास आपका यूजर नेम और पासवर्ड आएगा और एग्जाम का लिंक आएगा। तो वहां से आप अपना यूजर नेम और पासवर्ड दोनों को आप नोट कर लीजिए। वैसे आपके पास यूजर नेम एनरोलमेंट नंबर है और पासवर्ड में आपको ऑलरेडी मेल पर आया हुआ है। अगर वहां पर नहीं भी मिलता है आपको तो परेशान ना हो, आप अपना यहां से भी नोट कर सकते हैं, यहां से नोट कर लीजिए और देन आप उसको प्रेस करिए। जैसे ही आप ऑनलाइन एग्जामिनेशन पे क्लिक करेंगे, ऑनलाइन एग्जामिनेशन लिंक पर, तो आपको इस तरह की एक विंडो ओपन होगी जिस पर Uttar Pradesh board of technical education लिखा होगा। नीचे आपसे लॉगिन आईडी और पासवर्ड पूछा जाएगा। ठीक है, इसके साथ साथ नीचे भी देखें तो इसमें आ, सारा कुछ इंस्ट्रक्शंस आपके लिए लिखे हुए हैं, तो आप ये भी एक बार पढ़ लेंगे और अपना यूजर आईडी और पासवर्ड जो अभी आपने लॉगिन में देखा है, ठीक है, यानी कि यहाँ पर अपना एनरोलमेंट नंबर और आप अपना पासवर्ड यहाँ पर एंटर करेंगे जो आपको मेल के माध्यम से मिला है या आपने लॉगिन में आपको डिस्प्ले हुआ है। अगला जो स्टेप है six, enter login ID and password. जैसे ही आप यहां पर अपनी लॉगिन आईडी और पासवर्ड को एंटर करेंगे इस जगह पर, तो we can choose agree, agree option and enter on proceed. ठीक है, तो आपके पास वहां पर एग्री का ऑप्शन आएगा। उस एग्री के option enter login and ID के पास पासवर्ड के बाद वी कैन चूज एग्री, उसमें आप एग्री को चूज करेंगे और एंटर ऑन प्रोसीड। ठीक है, प्रोसीड पे आप एंटर कर देंगे। देन उसके बाद take your photos two time. जब आप एक बार इसमें लॉगिन करेंगे, अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड देंगे, वो देने के बाद आपसे ये एग्रीमेंट पे एक टिक करवाएगा और देन एक और प्रोसीड पे एंटर करेंगे तो वहाँ पर जो विंडो आएगी उसमें वो आपसे दो फोटोग्राफ क्लिक करने की गया, तो take your photos two times, तो आप अपने फोटोज वहाँ से क्लिक करेंगे, दो फोटो वो लेगा वेरिफिकेशंस के लिए कि जो भी व्यक्ति बोर्ड की परीक्षा में जिन्होंने आपने जो लॉगिन किया है, मतलब आवेदन किया है, वही स्टूडेंट परीक्षा दे रहा है कि नहीं दे रहा है, इसके लिए तो वो आपकी फोटो से वेरीफाई करेगा। तो जैसे ही आप उसे क्लिक करेंगे तो ये दोबारा से आपको फिर एक बार लॉगिन करना पड़ेगा। अगेन लॉग इन योर अकाउंट, ठीक है, उस विंडो पर जाके आपको दोबारा जैसे क्लिक हो जाएँगे तो आप वहाँ पर लॉग इन करेंगे, ठीक है। लॉग इन जैसे ही आप दोबारा करेंगे तो आपके पास ये एग्जामिनेशन रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा, ठीक है, Uttar Pradesh board of technical education examination registration form, जिसमें आपका लॉग इन आईडी आएगी, नेम आएगा, ठीक है, नेम आएगा और कॉन्टैक्ट नंबर है, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी सब लिखा हुआ, आप अपनी डिटेल चेक कर लेंगे। और नीचे देखें तो प्रोसीड एप्लीकेशन लिखा हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही आप अपना फोटो क्लिक करने के बाद दोबारा से लॉगिन करेंगे तो आपको ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म को एक तरह से सबमिट करना है। ऑलरेडी सारा कुछ फिल होगा, आपको अपनी तरफ से जो भी डिटेल है वो आप इसमें भर दें और ये आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म ऑलरेडी सारी डिटेल आपकी मोस्टली आएगी क्योंकि आप ऑलरेडी एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई कर चुके हैं, तो सारी डिटेल्स आपकी डेटाबेस में है। लेकिन कोई भी डिटेल अगर ऐसी आती है जो फिल करने के लिए आपसे पूछा जाए तो आप उसे भर सकते हैं। और यहाँ पर आप उसके बाद enter on proceed application option, तो नीचे जो प्रोसीड एप्लीकेशन का जो साइन था उस पर आप क्लिक करेंगे, ये आप दी देंगे येलो कलर में प्रोसीड एप्लीकेशन, इस पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो एंटर ऑन प्रोसीड ऑप्शन, ठीक है, यानी कि पहले आपने किया प्रोसीड एप्लीकेशन, ठीक है, प्रोसीड एप्लीकेशन, उसके बाद आए एंटर ऑन प्रोसीड ऑप्शन, फिर प्रोसीड का ऑप्शन आएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे। प्रोसीड के ऑप्शन के बाद फिर जो अगला स्टेप है वो आप जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे वो आपसे कैमरा और माइक की परमिशन लेगा, ठीक है, कि they can use your camera and mic. जैसे ही आप कैमरा और माइक की परमिशन के लिए उसे अलाउ करेंगे, ठीक है, तो अलाउ करेंगे नेक्स्ट उस स्टेप में, तो then again press on proceed option. जब आपने अलाउ कर दिया कैमरा और माइक के लिए अलाउ किया तो उसमें प्रोसीड ऑप्शन आएगा, प्रोसीड पे आप क्लिक करेंगे थर्ड स्टेप, थर्टीन स्टेप में, और fourteen then enter on continue option, फिर आपके पास एक ऑप्शन आएगा उसमें आप कंटिन्यू ऑप्शन पे प्रेस, प्रेस करेंगे। स्टेप 15 में क्या करेंगे, click on continue after selecting course. अब आपके जब, जब आप जैसे ही एंटर करेंगे तो आपके पास इस तरह की विंडो ओपन होके आएगी। जब आप अपने कैमरा को पर से, कैमरा और माइक को अलाउ कर देंगे और प्रोसीड कर देंगे तो प्रोसीड करने के बाद आपके पास ये विंडो आएगी जिसमें आपका नाम, कोर्सेज आपके आएँगे और सर कोर्स किसके लिए आप टेस्ट दे रहे हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। कोई भी मॉक टेस्ट के लिए आप सर्च टेस्ट, कौन सा टेस्ट देना चाहते हैं मॉक टेस्ट, तो हो सकता है इसमें कोई एक ही टेस्ट दिया हो आपका, या आपके पास टेस्ट के लिए कई सारे हों तो ऑप्शन आ सकता है। और टेस्ट असाइंड दो, यानी दो केवल ऑप्शन आपको मिलेंगे कि दो अटेम्प्ट में आपको अपना काम करना है और टेस्ट टेकन जैसे यहाँ दो हैं जीरो, यानी इसने अभी जिस स्टूडेंट ने अभी एक भी अटेम्प्ट नहीं किया है, दो अटेम्प्ट हैं, दो अटेम्प्ट में से पहला अटेम्प्ट अगर आपका पूरा कर लेंगे तो यहाँ पर एक लिखा हुआ आ जाएगा और टाइम आपको थर्टी मिनट्स का मिलेगा। और click on continue to start. अब जैसे ही आप ये विंडो खुलने के बाद कंटिन्यू पे प्रेस करेंगे, आपका mock test will be start, आपका मॉक टेस्ट जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, your mock test will be start. Continue पे प्रेस करते ही आपका मॉक टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। आपके पास प्रश्न आने लगेंगे और उनके विकल्प आने लगेंगे, आप उनको कंटिन्यू करेंगे। जैसे ही आप अपना टेस्ट कंप्लीट कर लेते हैं तो click on end test after completing your test. जैसे ही आप अपना टेस्ट पूरा कर लेते हैं, लास्ट में एक आपके पास एंड ऑप्शन आएगा एंड टेस्ट का, ठीक है, उसमें आप उसे प्रेस करेंगे और प्रेस करने के बाद जैसे ही आप एंड टेस्ट प्रेस करेंगे तो आपके पास अगला जो स्टेप आएगा 17, click on yes submit button. ये देख रहे हैं आप, ये विंडो आएगी आपके पास एंड टेस्ट के बाद, और जब आप एंड टेस्ट करेंगे तो ये विंडो ओपन हो जाएगी जिसमें इंफॉर्मेशन सूचना लिखी होगी, are you sure you want to submit test, क्या आप अपना टेस्ट सबमिट करना चाहते हैं, आप यस पे क्लिक कर लीजिए तो आपका टेस्ट जो है वो सबमिट हो जाएगा। फाइनली जब आप टेस्ट को सबमिट कर देंगे तो आपके पास इस तरह की एक विंडो ओपन हो जाएगी। तो इसमें लिखा होगा टेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुली। अगर ये लिखा जाता है तो समझ लीजिए आपका मॉक टेस्ट सक्सेसफुली पूर्ण हो गया है। अगर किसी तरह की कोई परेशानी आती है तो दोबारा से आप एक अटेम्प्ट और कर सकते हैं। इस तरह से आप अपनी मॉक टेस्ट की प्रक्रिया को पूर्ण कर सकते हैं। तो thank you, thank you very much, thanks for your patience. जो भी स्टूडेंट आज चैनल से पहली बार जुड़े हैं उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, जिससे आपको thank you, thank you very much.